हेलो स्टूडेंट्स, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। बच्चों, आज class6 के विद्यार्थियों के लिए एक पोएम लेकर के आया हूँ, be a friend. Be a friend एक बहुत अच्छी कविता है, class6 में दिया गया है यह कविता। वैसे कविता तो सभी को पढ़ना, अ, अच्छा लगता है, तो सभी के लिए यह कविता है। Be a friend Edgar A Guest के द्वारा लिखी गई है। Edgar A Guest महानतम कवियों में से एक, जिन्होंने बहुत सारी कविताएँ लिखी और सारे उनके कविताएँ बहुत ज़्यादा फेमस हुई। Edgar A Guest जो मूलतः, अ, ब्रिटेन के थे, उनका जन्म 20 अगस्त 1881 को हुआ था ब्रिटेन में, लेकिन ब्रिटेन से वो अमेरिका चले गए और अमेरिका में उन्होंने बहुत सारी कविताएँ लिखी जो काफ़ी ज़्यादा फेमस हुए। Edgar A Guest को पीपल्स पोइट की उपाधि दी गई, यानी Edgar A Guest को पीपल्स पोइट भी कहा जाता है। Edgar A Guest की बहुत सारी कविताएँ, मतलब ज़्यादातर कविताएँ उनकी प्रेरणादायक, अ, रही, जैसे यह कविता है उनकी बी अ फ्रेंड। यह कविता, अ, भी एक प्रेरणादायक कविता है जिसमें Edgar A Guest ने फ्रेंडशिप और फ्रेंड्स की जो क्वालिटीज़ ड्यूटीज़ होती हैं उनके बारे में चर्चा की है। तो काफ़ी अच्छी कविता है बच्चों, ध्यान से सुनना और बार-बार सुनना, देखना, समझना। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने के पहले, अ, बिफोर you read, read हम लोग देखते हैं कि इस कविता का जो, अ, सारांश दिया हुआ है वो क्या है। This poem is about friends and friendship. ये कविता बी अ फ्रेंड, ये फ्रेंड पे, अ, है, ये फ्रेंड के बारे में दिया हुआ है। अ, दोस्त, दोस्ती, दोस्तों के बारे में ये कविता, अ, लिखी गई है Edgar A Guest के द्वारा। It tells us about, uh, the qualities and duties of a good friend. इस कविता के माध्यम से Edgar A Guest ने, अ, जो फ्रेंड की क्वालिटीज़ होती हैं, उनके गुण होते हैं, क्या होते हैं, उनके बारे में चर्चा की है और उनके क्या ड्यूटीज़ होती हैं, उनके क्या कर्तव्य होते हैं, उनके बारे में Edgar A Guest ने चर्चा की है। तो यह बहुत अच्छी कविता होने जा रही, होने जा रही है बच्चों, ध्यान से सुनना और बार-बार देखना इसको। चलिए, अ, स्टार्ट करते हैं। देखो फर्स्ट, फर्स्ट स्टांजा स्टार्ट करते हैं। Be a friend, you don't need money, just a disposition sunny. बच्चों, पहली दो लाइन में ही Edgar A Guest ने स्पष्ट कर दिया है कि दोस्ती के लिए पैसों की आवश्यकता नहीं होती है।
पोएम के माध्यम से Edgar A. Guest कहना चाहते हैं, यदि आप दोस्त बनते हैं या बनाते हैं तो उसके लिए पैसों की आवश्यकता नहीं होती है। आपको सिर्फ आपका स्वभाव अच्छा रखना है। आपका स्वभाव से ही आप अच्छे दोस्त बन सकते हैं या दूसरों को अच्छे दोस्त बना सकते हैं। यानी दोस्ती यारी में पैसों की कोई काम नहीं। जहाँ दोस्ती यारी रही रहेगी वहाँ पैसों की कोई काम नहीं होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Just the wish to help another get along some way or other, just a kindly hand extended out to one who's unbefriended. यहाँ कवि कहना चाह रहे हैं कि दोस्ती यारी के लिए पैसों की आवश्यकता नहीं, सिर्फ आपकी इच्छा होनी चाहिए दूसरों की मदद करने की। Just the wish to help another get along some, some way or other, दूसरों की, दूसरों को मदद करने की आपकी इच्छा होनी चाहिए, तब आप अच्छे दोस्त बन सकते हैं। Just a kindly hand extended out to one who's unbefriended, आपके बहुत अच्छे यानी साफ सुथरे हाथ, साफ सुथरे हाथ कहने का मतलब है कि मन में कोई छल कपट नहीं, आपके निस्वार्थ हाथ आगे बढ़ना चाहिए उन लोगों के लिए जिन्हें दोस्त नहीं है। जिन्हें दोस्त नहीं है उन लोगों के लिए आपके निस्वार्थ हाथ बढ़ने चाहिए उनकी मदद के लिए, तभी आप अच्छे दोस्त बन सकते हैं और बना सकते हैं। Just a will to give or lend, this will make you someone's friend. आप में ये गुण होना चाहिए, आप में ये गुण होना चाहिए, देने और लेने का गुण होना चाहिए आप में, तभी आप अच्छे दोस्त बन सकते हैं किसी का। बच्चों, पहली स्टांजा में, अ, Edgar A. Guest ने स्पष्ट कर दिया है कि फ्रेंड की या फ्रेंडशिप की क्या ड्यूटीज़, उसकी क्या क्वालिटीज़ होती है उनके बारे में। फ्रेंडशिप के लिए कोई पैसों की ज़रूरत नहीं होती है, बस आप में इच्छा होनी चाहिए एक दूसरे को मदद करने की। आपके निस्वार्थ हाथ उन लोगों के प्रति बढ़ना चाहिए जिन्हें दोस्त नहीं है। आप लेने और देने की का जो इच्छा है वो आपके अंदर होने चाहिए। ये सब गुण रहे तो आप किसी के अच्छे दोस्त बन सकते हैं। बहुत ही फेमस कविता है। चलिए अगला स्टांजा देखते हैं। Be a friend, you don't need glory, friendship is a simple story. कितना सिंपल तरीके से Edgar A. Guest ने बता दिया है। Be a friend, you don't need glory, वैभवता की कोई ज़रूरत नहीं है यदि आप दोस्त बनना चाहते हैं। यानी ताम धाम तमक चमक की कोई ज़रूरत नहीं है यदि आप दोस्त बनना चाहते हैं, क्योंकि फ्रेंडशिप तो एक सिंपल स्टोरी है। फ्रेंडशिप तो एक सिंपल स्टोरी है, ठीक है। Pass by trifling errors blindly, gaze on honest effort kindly.
दोस्ती यारी में बच्चों यहाँ कितने अच्छे तरीके से Edgar A. Guest ने स्पष्ट किया है। Pass by trifling errors blindly, gaze on honest effort kindly. दोस्ती यारी में छोटी छोटी गलतियों को नज़रअंदाज कर दिया जाता है। यदि आप दोस्ती यारी में छोटी छोटी गलतियों को नज़रअंदाज कर देते हो और जो अच्छे चीज़ें हैं, अच्छी चीज़ें हैं, अच्छी बातें हैं, यदि आप उसको देखते हो, समझते हो, तो आप अच्छे दोस्त बन सकते हो किसी का, या किसी को अच्छे दोस्त बना सकते हो। Cheer, cheer the youth who's bravely trying, pity him who's sadly sighing, just little labor spent on the duties of a friend. यानी फ्रेंड के लिए आपको इन छोटी छोटी जो लेबर है, जो लेबर का मतलब यहाँ की आप छोटी छोटी जो ड्यूटीज़ हैं वो आप करेंगे तो आप अच्छे बन सकेंगे। जस्ट लिटिल लेबर स्पेंड, सिर्फ आपको खर्च करना है क्या, आप काइंडली हैंड को बढ़ाएंगे, आप सिंपल स्टोरी समझेंगे दोस्ती यारी को, कोई पैसे की बात नहीं, कोई वैभवता, वैभवता की बात नहीं। वैभवता का मतलब नहीं मेरे पास ये है, मेरे पास गाड़ी है, बंगला है। यदि उन बातों को छोड़ करके आप काइंडली हैंड को, आप ऑनेस्ट रहेंगे, छोटी छोटी गलतियों को नज़रअंदाज कर देंगे, फ्रेंडशिप को एक सिंपल स्टोरी समझेंगे, तभी आप एक अच्छे दोस्त बन सकते हैं। इन सारे ड्यूटीज़ को Edgar A. Guest ने सेकेंड स्टांजा में बताया। ये काफ़ी बेहतरीन कविता class6 में दिया गया है। बच्चों ध्यान से सुनना और इसको बार-बार सुनना, देखना, समझना, शेयर करना, टीचर से शेयर करना, टीचर से बात करना और इसको और क्लियर करना। Be a friend. Now the third stanza, students. Be a friend, the pay is bigger. दोस्ती के लिए आपको कुछ ना कुछ चुकता करना होता है। The pay is bigger, और वो चुकता क्या होता है, वो बड़ी, बहुत बड़ा होता है। Be a friend, the pay is bigger, यानी बहुत बड़ी मात्रा में आपको चुकता करना होगा। The not written by figure, लेकिन जो आप चुकता करेंगे वो तो फिगर में नहीं लिखा जाएगा, यानी उसको आप लिख नहीं सकते हैं। तो क्या है, then is, then is earned by people clever in words merely self endeavour. आपको दोस्ती यारी में आत्मविश्वास होना चाहिए, दोस्ती यारी में आत्म प्रयास होना चाहिए, तभी आप अच्छे दोस्त बन सकते हैं। You will have friends instead of neighbors for the profit of your labor.
You will have friends instead of neighbour. यहाँ नेबर और फ्रेंड्स का कंपरे कंपैरिजन किया है Edgar A. Guest ने बहुत अच्छे तरीके से कि फ्रेंड्स और नेबर्स कैसे होते हैं। You will have friends instead of neighbours for the profit of your labour. आपको दोस्त होंगे, नेबर से ज़्यादा करीब आपके आपके दोस्त होंगे for the profit of your labour, यानी जो आप उनके प्रति करेंगे उनके लिए उनका जो बेनिफिट है उसको देने के लिए आपके सामने आपके दोस्त होंगे नेबर से पहले, यानी आपके पड़ोसी से पहले आपके दोस्त आपके सामने उपस्थित होंगे आपको हेल्प करने के लिए, आपको मदद करने के लिए। You will be richer in the end than a prince if you are a friend. और फाइनली आपके अच्छे दोस्त होंगे तो आप काफ़ी अच्छे होंगे, आप बहुत अमीर होंगे। दोस्त आपके अच्छे होंगे तो आप बहुत अमीर होंगे। If you are a friend, आप एक प्रिंस से भी जो राजकुमार होता है और उन्हें अच्छे दोस्त नहीं होते हैं तो उनसे भी अच्छे आप होंगे, उनसे भी अमीर आप होंगे। You will be richer in the end than a prince. आप प्रिंस से जो राजकुमार होते हैं उनसे भी काफ़ी ज़्यादा अमीर होंगे। If you are a friend, यदि आप अच्छे दोस्त होते हैं तो, यानी आप में दोस्ती की अच्छी क्वालिटीज़ जो बताया गया है वो होते हैं। दो, दोस्ती की जो फ्रेंडशिप की जो ड्यूटीज़ होती है वो आप अपने पास, अपने जहन में, अपने दिल में, अपने मन में रख करके आगे बढ़ते हैं तो आप बहुत अच्छे और अमीर होंगे। उस प्रिंस की तरह जो काफ़ी अमीर होते हैं लेकिन उन्हें अच्छे दोस्त नहीं होते हैं। आप एक अच्छे दोस्त होंगे यदि सारी क्वालिटीज़ और ड्यूटीज़ को आप देखेंगे, सारी ड्यूटीज़ और क्वालिटीज़ को आप अपने अंदर रखेंगे, निस्वार्थ भाव से आप आगे बढ़ेंगे। जी स्टूडेंट्स, तो ऐसे ही लेटेस्ट और नए नए कविता के लिए आप तैयार रहें। आपको बहुत सारी कविताएँ ऐसे मैं यूट्यूब पे लेकर के आऊँगा। धन्यवाद।